हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से Astroguru चैनल पर। मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं tarot with krishna में आज weekly horoscope, और आज कवर करूंगा 13 मार्च से लेकर के 19 मार्च तक के सप्ताह को दिन प्रतिदिन आपके लिए कैसा रहने वाला है, Tarot की इस पर क्या गाइडेंस है, यही आज मैं कवर करने वाला हूं। हर एक राशि के लिए टाइम स्टैम्प्स को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों जगह पोस्ट कर दिया गया है। अपनी राशि की रीडिंग पर डायरेक्टली पहुंचने के लिए आप टाइम स्टैम्प पर क्लिक करिए, वीडियो फास्ट फॉरवर्ड हो जाएगा और आप अपनी राशि की रीडिंग पर पहुंच जाएंगे। जो लोग मुझसे पहली बार जुड़े हैं उनका मैं Astroguru चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, क्योंकि जब आप बेल आइकन को प्रेस करते हैं तो नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आनी शुरू हो जाती है। और मेरे रेगुलर व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स, आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए बहुत बहुत आभार। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूं कि मैं एक प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर, एक प्रोफेशनल Tarot रीडर भी हूं। तो आपकी स्क्रीन के ऊपर ये नंबर जो आ रहा है इसके ऊपर आप संपर्क कर सकते हैं अगर आपको अपने लिए एक पर्सनल Tarot रीडिंग सेशन चाहिए या आप अपनी कुंडली मुझे दिखाना चाहते हैं। ये व्हाट्सएप नंबर है, तो इस पर आपको कॉल नहीं करना है, इस पर मैसेज करिए। मैसेज के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन मेरी टीम मेंबर आपको प्रोवाइड करेगी और आपकी हेल्प करेगी मेरे साथ आपके सेशन को बुक करने में। तो चलिए आज की रीडिंग को शुरू करते हैं और आपकी राशि में मिलते हैं। हेलो मेष राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। आपके लिए 13 मार्च का जो दिन रहेगा ये एक ऐसा दिन होगा जब आप अपनी इच्छा से कुछ करना चाहते हैं लेकिन उसमें थोड़ी समस्याएं या रोड़े आ सकते हैं। इस दिन आप कुछ एक एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बोझ से दबे भी रहेंगे। आपका कोई काम पूरा हो जाए इसकी पॉसिबिलिटी भी है, लेकिन आप जो चाहते हैं उसमें थोड़े ऑब्स्टेकल आपको फील हो सकते हैं। लोग आपकी बात को उतना नहीं समझेंगे, उतना केयर नहीं करेंगे और ये चीज़ आपको काफ़ी निराश कर सकती है दूसरों के मामले में। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय लगभग सही होंगे, लेकिन आपका उन पर थोड़ा कम भरोसा होगा, इस वजह से थोड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। हालांकि ये दिन आपको पूरी तरह सपोर्ट कर रहा है, लेकिन इस दिन का पूरी तरह अपने पक्ष में इस्तेमाल करने में आपको थोड़ी कठिनाई का अनुभव होगा। <clears throat> अब बात करते हैं 14 तारीख की। 14 मार्च का जो दिन है ये आपके लिए ऐसा होगा जब सिचुएशन आपके अंडर कंट्रोल आ सकती है अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय प्रायः सही होंगे, लोगों के बारे में आपका परसेप्शन भी सही होगा और आप अपनी इच्छा के अनुसार इस दिन को चला सकते हैं, लोगों को मैनिपुलेट करके अपने फेवर में ला सकते हैं। अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए ये बहुत ही बढ़िया दिन है, तो इस दिन को आपको इस्तेमाल करना चाहिए। रिलेशन के मामले में ये दिन थोड़ा समस्याएं देगा, लेकिन सोशल इमेज और एजुकेशन के मामले में ये दिन बढ़िया है। <clears throat> अब लेते हैं पंद्रह तारीख को। पंद्रह मार्च का जो दिन है ये आपके लिए मेष राशि ऐसा होगा जब आप अपनी राह स्वयं खोजने को तत्पर हो जाएंगे। इस दिन आप थोड़ा इंट्रोवर्ट रहेंगे, थोड़ा कम बोलना आपको अच्छा लगेगा, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि आप सिचुएशन को हैंडल नहीं कर पाएंगे या सोशलाइट नहीं हो पाएंगे। सब कुछ होगा, लेकिन इस दिन आप थोड़ा सा अपने आप में भी रमे रहेंगे और यही चीज़ आपको अपने खुद के पथ को प्रदर्शित करने में सहायक साबित होने वाली है। ये दिन सोच विचार करने का है, अपना स्वयं का साक्षात्कार करने का है, सोच विचार कर निर्णय लेने का है। ये दिन अच्छा है, बुरा नहीं है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी के मामले में ये दिन आपको बहुत ही अच्छी तरह से सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं सोलह तारीख की। सोलह मार्च का जो दिन है ये बढ़िया रहेगा। धन का खर्च इस दिन थोड़ा बढ़ सकता है, लेकिन साथ ही साथ धन से संबंधित समस्याओं का निराकरण या निवारण भी होने की संभावना है। परिवार में बुजुर्ग सदस्यों के स्वास्थ्य पर थोड़ा ध्यान रखें। इस दिन आपका ज़्यादातर समय परिवार के साथ बीतेगा, खुश रहेंगे, अच्छी तरह इस दिन को सेलिब्रेट कर सकते हैं। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर यह दिन बढ़िया सपोर्ट बनाए है। सत्रह मार्च का जो दिन है मेष राशि, ये आपके लिए ऐसा होगा जो आप अपने अनुसार ढाल सकते हैं। इस दिन सिचुएशन को अपने अकॉर्डिंग मोड़ना आपके लिए काफ़ी आसान होगा। आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में बेहतर तरीके से आगे बढ़ेंगे। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय काफ़ी हद तक सही साबित होंगे और आप सही पथ पर आगे बढ़ रहे होंगे, जिसका आपको सुकून भी होगा। इस दिन दूसरों का सहयोग मिलने की या आपके द्वारा किसी को सहयोग करने की पॉसिबिलिटी बनी है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर बढ़िया है। 18 मार्च का जो दिन होगा ये आपके लिए ऐसा होगा जो आपको ईश्वर की कृपा के अंतर्गत रखेगा। धार्मिक प्रवृत्ति आपकी होगी, कुछ गंभीर साहित्यों का अध्ययन आप कर सकते हैं। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय सही और गलत के तराजू में अगर आते हैं तो आपको सही पर जाना है, यानी सत्य का साथ देना है, असत्य और जिसको कहते हैं ना कि पक्षपात का साथ नहीं देना है, तो निष्पक्ष रहें, यह ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों में पूर्णता भी आ सकती है। मन आपका हालांकि थोड़ा सा विचलित रहेगा, लेकिन काफ़ी हद तक आप इस चीज़ को मैनेज कर ले जाएंगे। तो ये दिन बहुत बढ़िया है और आपके रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर बढ़िया सपोर्ट बनाए है। 19 मार्च का जो दिन होगा मेष राशि, ये ऐसा है जब आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में कोई भी काम करें वो आपको आपके लक्ष्य की ओर ही ले जाएगा। इस दिन आप हालांकि रिलेशन के मामले में थोड़ा सा समस्याओं का सामना करेंगे, लेकिन फिर भी ये दिन बढ़िया है। किसी नए काम को शुरू करने के लिए दिन बहुत अच्छा है। सिचुएशन को अपने पक्ष में मोड़ने के लिए दिन बढ़िया है। किसी को धोखा देने का कार्य भी इस दिन आपके द्वारा किया जा सकता है, इसकी छोटी सी संभावना बनी है, लेकिन फिर भी कोशिश करें कि आपको ऐसा गलत कार्य ना करना पड़े। ये दिन रिलेशन के मामले में ठीक नहीं है, लेकिन एजुकेशन और सोशल इमेज के मामले में बढ़िया है। तो मेष राशि, यह था आपका राशिफल तेरह से उन्नीस मार्च तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय।
हेलो वृषभ राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। वृषभ राशि यानी कि Taurus, आपके लिए 13 मार्च का जो दिन है ये आपको थोड़ा डरा सकता है। कुछ समस्याएं जो आपकी सॉल्व ना हो ऐसा फील करा सकता है, लेकिन ये सब आपके दिमाग में होगा। एक्चुअली में ये दिन बढ़िया है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों पे अच्छा है। हर चीज़ के लिए ये दिन बढ़िया है। आपका कोई काम, कार्य योजना, कोई प्रोजेक्ट 90% के आसपास तक जाके कंप्लीट हो जाए या लगभग कंप्लीशन की पोजीशन पर आ जाए, इसकी पॉसिबिलिटी है। अगर आप अपने मन में निगेटिव परसेप्शन ना करें तो इस दिन को बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। बस ये याद रखिए, अगर निगेटिवली इस दिन में परसेप्शन आप करते हैं तो आपको डर लगेगा, घबराहट होगी और आप गलत डिसीजन ले लेंगे। इसलिए इस चीज़ से बचने की कोशिश करिएगा। <clears throat> अब बात करते हैं 14 मार्च यानी 14 मार्च की। ये दिन थोड़ा अच्छा नहीं है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों पर यह दिन अच्छा नहीं है, सपोर्ट नहीं करता। डेली रूटीन का इस दिन पालन करें, कुछ नए काम ना करें, किसी से प्रॉमिस ना करें, हर एक मामले में इन्वॉल्वेशन ना लें और एडिशनल मामलों को टालने की कोशिश करें। अनायास चीज़ों में बिल्कुल उलझे नहीं। एक प्रकार का क्लोज़र इस दिन हो सकता है आपके जीवन में किसी ऐसे सिचुएशन का जो छोटे मोटे हों बट उसका क्लोज़र हो, जैसे कोई छोटा रिलेशनशिप क्लोज हो जाए, किसी मामले में ओवरकम करने की कंडीशन आ जाए जो आपको बिल्कुल पसंद नहीं आए, आपको पसंद नहीं आएगा वो क्लोज़र छोटा सा होगा तो उसे होने दीजिएगा क्योंकि वो आपके बेनिफिट के लिए होगा। आपको पसंद आए या ना आए, ये क्लोज़र जो हो रहा है ये आपके भले के लिए है और इसे होने दीजिए। इस दिन आपका मन उदास हो सकता है, निराश हो सकता है, कुछ एक लोगों से या सिचुएशन से मन एकदम ऊब जाए या निराश हो जाए, इसकी संभावना बनी है, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। 15 मार्च का जो दिन है ये आपके लिए काफ़ी परिवर्तनों को लाएगा। परिवर्तन भाग्यकारी साबित होंगे। इस दिन आप एक योजना बनाकर काम करते हैं तो आपकी योजना के अकॉर्डिंग सफलता आपको मिल जाएगी। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय काफ़ी हद तक सही होंगे। एजुकेशन के मामले में यह दिन 100% पूरा सपोर्ट कर रहा है। इस दिन आप अपने निर्णयों पर पुनर्विचार करके उनको और बेहतर कर सकते हैं। नए काम शुरू करने के लिए दिन बढ़िया है। इस दिन फॉर्चुनेटली कुछ चीज़ें आपके फेवर में आएंगी जिसको आपको यूज़ करना है। जैसे कोई अपॉर्चुनिटी मिले उस अपॉर्चुनिटी को पकड़ लीजिए, छोड़िएगा नहीं, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट कर रहा है। 16 मार्च का जो दिन है ये आपके लिए ऐसा होगा जो कुछ हद तक ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनाए रखेगा। तीसरे लोगों की बातें सुनना आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। आप अपने आप को सिर्फ अपने काम में सधाए रखें, लगाए रखें, तो इससे आपको सफलता पूरी मिल जाएगी। इस दिन आपके द्वारा लिए गए डिसीजन सही साबित हो सकते हैं, लेकिन अगर वो किसी के प्रभाव में ना हो तभी, अगर किसी के प्रभाव में डिसीजन लेंगे तो गलत हो जाएगा और उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। प्रेम संबंधों और संबंधों के लिए ये दिन बहुत बढ़िया रहेगा। रिलेशन के अलावा एजुकेशन और सोशल इमेज में भी दिन सपोर्ट करता है। 17 तारीख की बात करते हैं। 17 मार्च का जो दिन है ये आपके लिए ऐसा होगा जो एक्चुअली अच्छा नहीं है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में डेविल का कार्ड है तो कहता बढ़िया नहीं है। लेकिन अब इस दिन को अच्छा कैसे करें, अपने पक्ष में कैसे लाएं, सबसे पहले डेली रूटीन को कायम रखिए। दूसरी चीज़ ये याद रखिए कि आप अगर किसी सिचुएशन में स्टक हैं तो अपनी गलती से स्टक हैं और वहाँ से आपको निकलना है, लेकिन निकलना सिर्फ आपको है। कोई दूसरा अगर उसी सिचुएशन में फंसा है तो उसे फंसा रहने दें, खुद को निकाल ले जाएं। ये पहला काम आपको करना है। मतलब सेल्फिश होकर अपने बारे में सोचेंगे, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे तो ये दिन आपको नुकसान नहीं करेगा, इसको याद रखिएगा। <clears throat> 18 मार्च का जो दिन है ये आपके लिए ऐसा होगा जो कुछ एक पुराने अटके हुए कामों को करा दे। एक हाई एंड एनर्जी आपको मिल रही है जिसकी वजह से आपके कई सारे काम पूरे हो जाएं या किसी नए काम में, प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व होकर के आप उसमें सफलता अर्जित करें, इसकी पॉसिबिलिटी है। इस दिन <clears throat> समस्याओं का निराकरण करना और समस्याओं को बेहतर तरीके से मैनेज करना आपकी स्पेशलिटी हो सकती है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट करता है और किसी योजना बनाने में भी 18 तारीख सपोर्ट कर रहा है। <clears throat> 19 मार्च का जो दिन है ये आपके लिए वृषभ राशि ऐसा होगा जो एक नई सुबह, नई किरण लेकर आएगा। एक नया आइडिया, नए विचार आपको आ सकते हैं। ईश्वर की कृपा आप पे बनी रहेगी, किसी का सहयोग आपको मिल जाए इसका बेनिफिट आपको मिलेगा। इस दिन आपके द्वारा अगर अपने व्यापार, बिजनेस या अपने प्रोफेशन में कुछ नया करने की योजना है तो उसमें सफलता मिलेगी। आप नए इनकम सोर्स को बनाने के लिए भी प्रयासरत हैं तो उसमें भी सफलता मिलने की संभावना है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में यह दिन सपोर्ट करता है। तो वृषभ राशि, यह था आपका राशिफल 13 से लेकर 19 मार्च तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो मिथुन राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। आपके लिए 13 मार्च का जो दिन रहेगा ये अच्छा रहेगा, काफ़ी हद तक आपके कंट्रोल में रहेगा। आपके सोशल स्टेटस में काफ़ी इम्प्रूवमेंट आ सकती है। सोशल मीडिया पर भी आपके स्टेटस में इम्प्रूवमेंट आएगी। लोग आपको एडमायर करेंगे। व्यापारिक मामले, प्रोफेशन से जुड़े मामले, बिजनेस से जुड़े मामले, जॉब से जुड़े मामलों में ये दिन सपोर्ट कर रहा है, सफलतादायक है। तो आपके डिसीजंस लगभग सही होंगे। कुछ एक ऐसे लोग जो अभी तक आपके अपोज में थे, इस दिन आपके फेवर में अचानक आ सकते हैं, तो इसे मोमेंटम मानिए, ये मत मानकर चलिए कि वे अब आपके सपोर्ट में ही बने हुए हैं। हालांकि इस दिन आप नए काम को शुरू कर सकते हैं, लेकिन आपको ज़्यादा फोकस इस चीज़ पर करना चाहिए कि आपका काम सुचारू ढंग से एक नियमितता में आ जाए, इस चीज़ पर ध्यान दीजिए। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं 14 तारीख की, यानी कि फोर्टीन्थ मार्च। फोर्टीन्थ मार्च का जो दिन है ये धीरे धीरे आगे बढ़कर सफलता प्राप्त करने के लिए प्रेरित करता है। जल्दबाजी इस दिन नुकसान करेगी। हालांकि इस दिन आपके अंदर जल्दबाजी होगी क्योंकि काफ़ी पैशनेट रहेंगे। अपने टारगेट्स को अचीव करने के लिए, अपने दुश्मनों से या जिन लोगों को आप अपना कंपटीटर मानते हैं उनसे आगे निकलने के लिए मन में बहुत उत्सुकता रहेगी। तो ये सब चीज़ें पॉजिटिवली ठीक तो हैं, लेकिन इसकी वजह से जल्दबाजी और घबराहट में कोई निर्णय नहीं लेना है, ये याद रखिए। ये दिन relation, education, social image, business, job, property, इन सभी मामलों पर सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं पंद्रह तारीख की। मिथुन राशि आपके लिए फिफ्टींथ मार्च का जो दिन है ये अच्छा रहेगा। ट्रायंगुलर सिचुएशंस आपके फेवर में रहेंगी। कुछ एक मामले ऐसे जो अभी तक असाध्य थे या आपको समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करें क्या ना करें, उसमें आप निर्णय ले पाएंगे। कुछ दूरगामी परिणाम यानी कि कुछ ऐसे डिसीजंस जिसके भविष्य में बेहतर परिणाम आवें, ये आप ले सकते हैं इस दिन। हालांकि इस दिन को आपको इस्तेमाल करना चाहिए भविष्य के प्रति योजनाएं बनाने में, जिसमें ये दिन काफ़ी सपोर्ट कर रहा है। इस दिन आपके द्वारा सोची गई बातें कुछ हद तक आपको नए आइडियाज़ देने में मददगार साबित होंगी। ये ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर सपोर्टिव बना हुआ है। अब लेते हैं आज का यानी कि सिक्सटीन तारीख को। सिक्सटीन्थ मार्च, सोलह मार्च का जो दिन है ये अलग प्रकार का रहेगा। इस दिन आपको अपने शाइनेस, अपनी घबराहट, अपने शर्म से, अपने हेजिटेशन से ओवरकम करने की ज़रूरत है। इस दिन आपको चाहिए कि आप सिचुएशन में सिर्फ ऑब्जर्वेट ना करें बल्कि काम भी करें, क्योंकि कई बार आप ऑब्जर्व कर लेते हैं, समझ ले जाते हैं कि करना क्या है, लेकिन करते नहीं, तो वो नहीं करना है, एक्चुअली काम करना है, सिर्फ ऑब्जर्वेशन करके नहीं रुकना। इन चीज़ों के अलावा अगर आप लोगों को मैनिपुलेट करके अपने लिए थोड़ा इन्फ्लुएंसिंग करना चाहते हैं, इन्फ्लुएंशन करना चाहते हैं, तो उस सब में ये दिन सपोर्ट कर रहा है, लोग आपका साथ देंगे। एक बात का ध्यान रखिएगा कि इस दिन आप ज़बरदस्ती किसी भी काम में इन्वॉल्व ना हो, ना किसी को इन्वॉल्व कराएं, ये आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। ये दिन रिलेशन के मामले में थोड़ा सा सपोर्ट कम करता है, तो अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी परसेंट सपोर्ट देता है। बाकी सोशल इमेज और एजुकेशन में पूरा सपोर्ट बनाए हुए हैं। सेवनटीन्थ मार्च का जो दिन है ये आपके लिए ऐसा होगा जिसमें आप कुछ नए रिस्क लेने का काम कर सकते हैं। आपके, आपका जो श्रद्धा और आपके विश्वास है वो ईश्वर के ऊपर बहुत अच्छी बनी रहेगी। ईश्वर की कृपा भी आपके ऊपर बनी दिखती है, लेकिन इस दिन आपको लोगों के एडवाइजेस को इग्नोर नहीं करना चाहिए। ज़रूरी नहीं आप उनके एडवाइस को मान जाएं, लेकिन आपको इग्नोर नहीं करना, बस इतना ध्यान दें। कुछ काम का हो तो ले लीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। इस दिन आप एक यात्रा पर जा सकते हैं, यात्रा पर जाने का प्रबंध हो सकता है, कहीं किसी धार्मिक स्थल की यात्रा के पॉसिबिलिटीज़ भी इस दिन बन रही है। यह दिन रिलेशन और एजुकेशन में बढ़िया है, लेकिन सत्रह तारीख को आपको अपने सोशल इमेज पर ध्यान रखना होगा। अठारह मार्च का जो दिन है यह आपके लिए ऐसा होगा जिसमें खुशियां दिखती हैं, परिवार के साथ अच्छा वातावरण दिखता है, आपकी कोई कार्य योजना पूरी हो जाए इसकी पॉसिबिलिटी दिखती है, भविष्य के प्रति एक नई योजना आपके दिमाग में आ जाए इसकी पॉसिबिलिटी भी दिखती है। इस दिन आप अपने रिलेशंस को लेकर बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल रहेंगे, जिससे आपके पर्सनल रिलेशन, फ्रेंडली रिलेशन और नए रिलेशंस जो बनेंगे वो बहुत ही प्रभावशाली रूप से आपकी इमेज को इम्प्रूव करने का काम करेंगे। इस दिन आप खुशी में, जैसे कभी-कभी होता है ना बहुत हम खुश हो जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा प्रसन्नता में किसी को कोई प्रॉमिस नहीं करें, बस इतना ध्यान रखिए। बाकी ये दिन रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों पर बढ़िया सपोर्ट दे रहा है। 19 मार्च का जो दिन है ये मिथुन राशि आपके लिए थोड़ा सा एक क्लोज़र लेकर के आता है, जब कुछ एक मामले आपके जीवन में क्लोज हों, कुछ नया शुरू हो जाए। ये दिन थोड़ा सा आपके लिए बेहतर नहीं है, तो संभाल कर इस्तेमाल करें। जल्दबाजी और घबराहट इस दिन आपको समस्या में डालेगी। आपको इस दिन का सामना ग्रेसफुली करना चाहिए। डेली रूटीन पर बने रहें और किसी भी तरह से अपने आप को अंडर एस्टिमेट ना करें, ना सेल्फ कॉन्फिडेंस को लूज़ करें। जितना सेल्फ कॉन्फिडेंस 19 तारीख को होगा इस दिन को उतना बढ़िया टैकल कर लेंगे। ये सारी गाइडेंस सिर्फ इसलिए थी क्योंकि ये दिन अच्छा नहीं है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज किसी भी मामले में सपोर्ट नहीं करता। तो मिथुन राशि, ये था आपका राशिफल 13 मार्च से लेकर के 19 मार्च तक का राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो कर्क राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। कर्क राशि आपके लिए 13 मार्च का जो दिन है ये एक छोटे से परिवर्तन को लेकर आएगा जो आपके जीवन में चीज़ों को बेहतर तरीके से सेट कर देगा। एक प्रकार से एक साइकिल का क्लोज होना और दूसरे साइकिल का शुरू हो जाना, ये इस दिन की स्पेशलिटी रहेगी। लेकिन इस दिन को आप इस्तेमाल करें क्योंकि अपॉर्चुनिटीज़ इस दिन मिल सकती हैं और भाग्यकारी परिवर्तन आपके फेवर में आ सकते हैं। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्टिव बना हुआ है। फोर्टीन्थ मार्च का जो दिन है कर्क राशि, ये आपके लिए बहुत अच्छा है। परिवार को लेकर आप काफ़ी पॉजिटिव रहेंगे। आपका आपके परिवार के प्रति जो आग्रह और लगाव और प्रेम है उसे परिवार के द्वारा सराहा जाएगा और आपको सम्मान की प्राप्ति की अनुभूति होगी। इस दिन आप किसी बढ़िया किसी निर्णय पर पहुंच सकते हैं जो बहुत बढ़िया होगा, अच्छा होगा और निर्णय के आगे काफ़ी अच्छे परिणाम और परिमाण दोनों आपको मिल सकते हैं। इस दिन आप हालांकि दूसरों के बारे में काफ़ी ज़्यादा चिंतित रहेंगे, लेकिन आपको थोड़ी अपनी भी केयर करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर अपनी केयर नहीं करेंगे तो इससे आपके स्वास्थ्य पर थोड़ा सा नुकसान होने की संभावना बनी है। हालांकि ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज इन सभी में ये बहुत सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं 15 तारीख की।
पंद्रह मार्च का जो दिन है कर्क राशि, ये आपके लिए ऐसा होगा जब आपको दूसरों की बातों के प्रभाव में आने से स्वयं को रोकना होगा। दूसरे लोग आपको प्रभावित कर सकते हैं, अपना उल्लू सीधा कर सकते हैं और दूसरे लोगों के बातों के प्रभाव की वजह से आपका खुद का नुकसान हो सकता है, तो ये सोशल इमेज पर भी हार्म करेगा, इसका ध्यान रखिएगा। बाकी किसी प्रायोजित कार्यक्रम या मामले में डिले का सामना करना पड़ सकता है, बट ये टेम्परेरी रहेगा, थोड़े समय में चीज़ें मैनेज हो जाएंगी, तो इस चीज़ के लिए आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना। ये दिन रिलेशन और एजुकेशन के मामले में बढ़िया सपोर्ट बनाए हुए हैं। अब बात करते हैं सिक्सटीन्थ की, यानी सोलह तारीख। सिक्सटीन्थ मार्च का जो दिन है ये टू वे सिचुएशंस को आपके फेवर में लाएगा। आपके व्यक्तिगत संबंध, आपके व्यापारिक संबंध अपने पार्टनर के साथ काफ़ी इम्प्रूव हों या एक सुचारू रूप से चले, इसकी पूरी संभावना दिखती है। इस दिन आपको अपने कार्यों में कुछ ढीलापन या लचीलापन दिख सकता है और साथ ही साथ आपके जो टारगेट्स के अचीव होने का टाइम है वो थोड़ा सा दूर जा सकता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि टारगेट अचीव नहीं होगा। इसका बस इतना सा मतलब है कि थोड़ा समय लग रहा है, लेकिन चीज़ें पक्ष में आ रही हैं। इस दिन आप अपने दिमाग में चलने वाली हर योजना पर रिलाय ना करें जब तक कि आप पूरी तरह आश्वस्त ना हो जाएं, इस बात का ध्यान रखिएगा। वैसे नए काम को शुरू करने के लिए दिन बहुत अच्छा है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट कर रहा है। सत्रह मार्च का जो दिन है ये आपके लिए कर्क राशि इस तरह का होगा जो बिना वजह आपके मन में एक अवसाद, एक छोटे से डिप्रेशन को क्रिएट करे जिसकी कोई वजह नहीं होगी। बिना वजह मन थोड़ा उद्वेलित रहेगा, चिंतित रहेगा या शंकाग्रस्त रहेगा, डाउटफुल रहेगा, जबकि सिचुएशन धरातल पर, ज़मीन पर उससे अलग है, उससे बेहतर है। जैसे ये दिन आपको relation, education, social image, business, job, property हर मामले में सपोर्ट कर रहा है, लेकिन आप अपने मन में चलने वाले परसेप्शन की वजह से हार सकते हैं, डिफीट खा सकते हैं। तो बस अपने मन में चलने वाले परसेप्शन पर थोड़ा नियंत्रण रखना है, रूटीन पर बने रहिए, जिस काम को कर रहे हैं उसे करिए, चीज़ें ईश्वर के हाथ में छोड़िए और देखिए आपका फ़ायदा हो जाता है। अब बात करते हैं अट्ठारह तारीख की। <clears throat> अठारह मार्च का जो दिन है ये ऐसा रहेगा जब लोग आपको अप्रिशिएट ना करें, आपके बारे में नकारात्मक बातचीत कर सकते हैं, आपको हूट कर सकते हैं, आपके हर काम में मीन मेख या कमियां निकाल सकते हैं। लोगों को इग्नोर करिए, अपने रास्ते पर आगे बढ़िए। जहां पर सीधे ऑब्स्टेकल लोगों द्वारा आते हैं, सीधा व्यवधान, वहां आपको सामना भी करना है, ज़रूरत पड़े तो नीचा भी दिखाना है और इंसल्ट भी कर देनी है, फिर छोड़ना नहीं है, लेकिन डायरेक्ट एक बड़े झगड़े को नहीं करना है। छोटी मोटी बातों से ताने आप भी मार सकते हैं, लेकिन कुछ ज़्यादा हो रहा है तो उनको एक तरफ चलने दीजिए, आप अपने काम से काम रहिए। इसके अलावा किसी व्यक्ति को आपके सहयोग की ज़रूरत पड़े तो उससे भविष्य में अपने लिए एक फेवर लेने का प्रॉमिस लेकर ही सहयोग करें, फ्री फंड में सहयोग नहीं करना, याद रखिएगा। इस दिन किसी नए काम को ना शुरू करें तो अच्छा रहेगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज इन तीनों मामलों में लगभग सत्तर प्रतिशत सपोर्ट बनाए हुए हैं। अब लेते हैं उन्नीस तारीख।
19 मार्च का जो दिन है <clears throat> ये ऐसा रहेगा जो सिचुएशन को आपके अकॉर्डिंग मोड़ सकता है अगर आप उसे मोड़ने के लिए थोड़ा सा तत्परता दिखा देते हैं। अगर आप अपने आप में थोड़ा सा कॉन्शियस होते हैं तो सिचुएशन को कैसे मोल्ड करना है, कैसे अपने फेवर में लाना है, सब आपको आइडिया हो जाएगा। इस दिन सिचुएशन को जिस तरह से मोड़ेंगे मुड़ेगी, और साथ ही साथ आप अपने व्यक्तित्व में जिस तरह से मोड़ या सुधार या ज़रूरत के मुताबिक सुधार लाएंगे वो भी हो जाएगा, उसमें कोई समस्या नहीं है। इसलिए ये दिन बहुत अच्छा और आपके फेवर में है। लेकिन इस दिन को अगर आप इस्तेमाल न कर पाए तो फिर बेकार है। आपको इस दिन को समझिए, ये दिन एक कच्ची मिट्टी की तरह आपके हाथ में है, जो चाहे वो आप बना सकते हैं। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों पर बढ़िया सपोर्ट बनाए हुए हैं। तो कर्क राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 मार्च तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो सिंह राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। सिंह राशि आपके लिए 13 मार्च का जो दिन रहेगा ये एक स्वप्नदर्शी दिन जैसा रहेगा। आप दिन में जागती आंखों से ऐसे सपने देख सकते हैं, ऐसी कल्पनाएं कर सकते हैं जिसका आधार ना हो। आपको चाहिए कि आप अपनी इमेजिनेशन की इस पावर को सही तरीके से योजना बनाने में इस्तेमाल करें, क्योंकि अगर आपने योजना बनाने में इस्तेमाल नहीं किया तो ये दिन बिल्कुल यूजलेस हो जाएगा। वैसे ये दिन बिल्कुल बुरा नहीं है, नुकसान तो बिल्कुल भी नहीं कर रहा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों में आपके पक्ष में खड़ा है, लेकिन सवाल यह है कि इस पक्ष में हुए दिन को आप इस्तेमाल कर पाते हैं या नहीं। फोर्टीन्थ मार्च की बात करते हैं। 14 मार्च का जो दिन है काफ़ी अच्छा और मनोरंजक है। आपके सम्मान में वृद्धि हो इसकी पूरी पॉसिबिलिटीज़ बनी हुई हैं। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों में पूर्णता आएगी। नए कार्य को शुरू करने के लिए दिन बहुत अच्छा है। इस दिन ईश्वर की कृपा भी आप पे रहेगी, तो एक तरह से डिवाइन गाइडेंस और डिवाइन सपोर्ट आपको मिलता रहेगा। आप किसी भी काम को हाथ में लेते हैं तो उसमें सफलता मिलेगी। एक बात का ध्यान रखिए कि कुछ चीज़ें इस दिन ऑटो बैलेंस होंगी और जब वो ऑटो बैलेंस हो तो उस ऑटो बैलेंसिंग को आपको मैनुअली सही तरीके से बैलेंस मोड में बनाए रखना है। यानी कि कभी-कभी चीज़ें हमारे पक्ष में आती हैं और हम उसे अपने पक्ष में बनाए रखने में ही असफल हो जाते हैं, तो वो नहीं करना है, ध्यान रखिए। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट करता है। 15 मार्च का जो दिन है ये आपके लिए सिंह राशि ऐसा होगा जब आप किसी दुविधाजनक स्थिति में फंस जाएं या एक ऐसी सिचुएशन में स्टक हों जहां आप समझ ना पाएं कि अब यहाँ से आगे क्या करना चाहिए। सबसे पहली प्रॉब्लम कि आपने खुद को ही उस सिचुएशन में डाला है, तो चाबी निकलने की आपके पास है, आप ही उस सिचुएशन से बाहर जा सकते हैं। दूसरा, सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ाइए। तीसरा, लोगों पर भरोसा मत करिए। चौथा, आप अपनी प्रॉब्लम को खुद रिजॉल्व करने के लिए दृढ़ प्रतिज्ञ होइए और निकल जाएंगे उस प्रॉब्लम से आप। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, पैसों के बड़े लेन देन और लीगल मामले, इन सभी के लिए बढ़िया नहीं है।
अब बात करते हैं 16 तारीख की। सिक्सटीन्थ मार्च का जो दिन है ये आपके लिए सिंह राशि ऐसा होगा जब आपकी सोशल इमेज थोड़ी इंप्रूव होगी, आप एक अच्छे डिसीजन ले पाएंगे, कुछ मामलों में कठोर निर्णय भी ले पाएंगे। इस दिन आपके द्वारा लिए गए डिसीजंस के आपको अच्छे परिणाम मिल जाएंगे अगर आप अपने डिसीजंस पर अमल करते हैं तो। इस दिन परिवार की ओर से आपको पूरा सपोर्ट मिलेगा, लोग आपको एडमायर और अप्रिशिएट करेंगे। व्यापारिक मामलों में आपके द्वारा किए गए काम, उठाए गए कदम सही साबित होंगे। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों पर सपोर्ट बनाए हुए हैं। 17 मार्च का जो दिन है सिंह राशि, ये आपके लिए ऐसा होगा जब आप एक दुविधाजनक स्थिति में फंसें और वहां से निकलने के दो रास्ते आपके पास होंगे, एक सही और एक गलत। आपको सही रास्ता चुनना है, फ़ायदा हो या ना हो। अगर आपका फ़ायदा सही रास्ते में है तो सही को चुनिए, अगर आपका नुकसान हो रहा है सही मार्ग को चुनने में तो भी सही मार्ग को चुनिए, आगे चलकर वो बेनिफिट में बदल जाएगा। लेकिन अगर आप एक गलत रास्ता चुनते हैं, एक ऐसा रास्ता चुनते हैं जो अनैतिक है और उस रास्ते पर आगे बढ़ते हैं तो आपको नुकसान बुरी तरह उठाना पड़ जाएगा। वैसे इसके अलावा ये दिन आपकी क्षमता के प्रदर्शन करने के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन आपको कोई आ, सर्कस नहीं दिखाना है। आपको सिर्फ इतना करना है कि आप इस दिन अपनी क्षमता के अनुरूप प्रदर्शन कर पाएंगे, ऐसी सिचुएशन बन जाएगी। तो उस समय कॉन्फिडेंस में रहिए, आगे बढ़िए, सिचुएशन को मैनेज करिए और वो देखिए कैसे आसानी से मैनेज हो जाती है। किसी को प्रॉमिस सत्रह तारीख को नहीं करना है, याद रखिएगा। बाकी ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर सपोर्ट बनाए हुए हैं। अठारह मार्च का जो दिन है ये भाग्यकारी परिवर्तन लाने की ओर इशारा करता है। इस दिन कुछ सिचुएशंस आपके फेवर में अनायास आएंगी तो उनको आपको ग्रैब करना है, छोड़ना नहीं है। ज़्यादातर आप कोशिश करें कि 18 तारीख शुरू होने से पहले आपके पास एक योजना होनी चाहिए कि 18 तारीख को क्या-क्या कैसे कैसे करना है और योजना के अनुरूप कार्य करिए, सब चीज़ें वैसी ही होती चली जाएंगी। और अगर आपके पास योजना नहीं है या नहीं बना सकते तो अपने डेली रूटीन को फॉलो करिए, कोई नुकसान नहीं होगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज में सपोर्ट करता है, नए काम को शुरू करने में भी सपोर्ट करता है। 19 मार्च का जो दिन है ये आपके लिए सिंह राशि ऐसा होगा जब आप एक बार में एक से ज़्यादा मामलों को हैंडल कर सकें, लेकिन जो मामले हाथ से छूट चुके हैं, रेत निकल गई हाथ से, उसे वापस पकड़ने की कोशिश में जो हाथ में है उसे भी गंवा देंगे, याद रखिएगा। <clears throat> तो इस दिन लालच में नहीं आना, ओवर कॉन्फिडेंस में तो जाना ही नहीं। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय सही होंगे। आप टू वे सिचुएशन यानी डुअल सिचुएशन में बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, साइमल्टेनियसली दो मामलों को, दो लोगों को हैंडल कर पाएंगे। ये दिन आपके लिए अच्छा है। आप अपनी इनकम के एक नए सोर्स को बनाना चाहते हैं तो 19 तारीख को आप इस पर विचार करें, उस तरह के आइडियाज़ दिमाग में आएंगे कि क्या करना चाहिए और वो करिए।
ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर बढ़िया सपोर्ट बनाए हुए हैं। तो सिंह राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 मार्च तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो कन्या राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। कन्या राशि आपके लिए 13 मार्च का जो दिन रहेगा ये ऐसा है जो एक छोटे से परिवर्तन को लाता है। ये परिवर्तन आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा और इस परिवर्तन की वजह से आपके जीवन में काफ़ी सारे बदलाव आएंगे जो पॉजिटिवली आपके फेवर में होंगे। ये दिन नए काम को शुरू करने के लिए बढ़िया है, किसी काम को, चल रहे काम को क्लोज़ करने के लिए। कभी-कभी हम क्लोज़र का डे खोजते हैं, तो ये दिन क्लोज़र डे के लिए भी बहुत बढ़िया है। और इस दिन आप जिस योजना पर काम कर रहे हैं उसमें सफलता मिलने की संभावना है। बस कॉन्फिडेंस बनाए रखिए। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर यह दिन सपोर्ट कर रहा है। 14 मार्च का जो दिन है ये ऐसा है जो आपके अंदर एक पैशन को ले आएगा और उस पैशन की वजह से आप जल्दी जल्दी चीज़ों को करना या हासिल करने की कोशिश करेंगे। बस इसी चीज़ को रोकना है, उस पैशन को एक एनर्जी के तौर पे इस्तेमाल करना है, जल्दबाजी के तौर पे नहीं इस्तेमाल करना, बस ध्यान रखिएगा। इस दिन आप स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ेंगे तो सफलता बिल्कुल आपको मिल जाएगी। अगर जल्दबाजी करेंगे तो सफलता नहीं मिलेगी। इस दिन आप नए काम को शुरू कर सकते हैं, बढ़िया तरीके से व्यापारिक या अपने जॉब से रिलेटेड मामलों पर डिसीजन ले सकते हैं। ये दिन रिलेशन और एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों पर अच्छा है। तो ये 14 तारीख था, अब मैं 15 तारीख का लगा रहा हूँ, डेट चेंज करना भूल गया था। <clears throat> अब 15 तारीख की बात, ठीक है। तो 15 मार्च का जो दिन है ये आपके लिए ऐसा होगा जो आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में आगे बढ़ें और आपके लक्ष्य आपको मिल जाएं, यानी आप उसे प्राप्त कर लें। इस दिन आपके द्वारा लिए गए डिसीज़न या डिसीज़न के बेसिस पर किए गए कर्मों का सही आउटकम आपको मिलेगा और आप अपनी सक्सेस का स्वाद चख सकते हैं। इस दिन आप लोगों को मैनिपुलेट भी कर लेंगे और उनके उनको मैनिपुलेट करके अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करने में सक्षम रहेंगे। यह दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्टिव बना है। अब बात करते हैं 16 मार्च की। 16 मार्च का दिन ऐसा है जो आपके लिए कई सारे अच्छे रास्ते खोलेगा। लोग आपको एडमायर करेंगे, अप्रिशिएट करेंगे, लोगों की सोच आपके बारे में काफ़ी पॉजिटिव और अच्छी दिखती है, लेकिन आपको यूज होने से बचना है, याद रखिएगा। बाकी चीज़ें ठीक है, आप एक सॉफ्ट पर्सन रहेंगे, आपके द्वारा लिए गए निर्णय सही होंगे, लेकिन आपको लोगों को एडवाइस नहीं करनी जब तक लोग पूछे नहीं, चुप रहिए। इस दिन आप सिचुएशन को स्मूथली मैनेज होने दीजिए, क्योंकि कुछ चीज़ें ऑटो मैनेज हो जाएंगी और उसका आपको बेनिफिट मिलेगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज के लिए अच्छा है। साथ ही साथ जॉब के मामले में बॉस का सपोर्ट और घर में पिता का सपोर्ट मिले, इसकी पॉसिबिलिटी भी दिखाता है।
सत्रह मार्च का जो दिन है ये आपके लिए ऐसा होगा जो कुछ एक मामलों को टाल दे, डिले कर दे। आप एग्रेशन में रहेंगे, जल्दबाजी में रहेंगे, घबराहट में रहेंगे और इस वजह से गलत निर्णय ले करके, गलती करके नुकसान उठा लेंगे। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप गलत निर्णय ना लें। तो उसके लिए क्या करना है, पहले तो दूसरों की बातें नहीं सुननी, तीसरे सॉरी पहले तो दूसरों की बातें नहीं सुननी और दूसरे आपको ये करना है कि सिचुएशन में जल्दी आउटकम या जल्दी रिजल्ट की प्रतीक्षा नहीं करनी है। तो जल्दबाजी नुकसानदेह होगी, ध्यान रखिए। ये दिन रिलेशन और एजुकेशन में बढ़िया, लेकिन 17 तारीख सोशल इमेज के मामले में कहता है सतर्क रहिए। 18 मार्च का जो दिन होगा कन्या राशि, ये आपके लिए ऐसा होगा जो आपके किसी कार्य योजना को पूरा करने में सपोर्ट करेगा। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय सही होंगे, आप भविष्य की योजनाओं को बनाने में अच्छी तरह से कारगर साबित होंगे और इस दिन आप अपने परिवार और अपने बारे में काफ़ी हद तक सही मामले और सही फैसले ले पाएंगे या सही सिचुएशन को मैनेज कर पाएंगे, मैं सिचुएशन को सही तरीके से मैनेज कर पाएंगे। ये दिन अच्छा है। Business, job, property, dealings, emotions, इन सभी मामलों में सपोर्ट बनाए हुए हैं। अब बात करते हैं कन्या राशि 19 तारीख की। 19 मार्च का जो दिन रहेगा कन्या राशि, ये आपके लिए ऐसा होगा जो एक सॉफ्टनेस को दर्शाता है। घर में मदर का, मदर फिगर का सपोर्ट मिलना, ऑफिस में किसी सीनियर फीमेल एम्प्लॉय का सपोर्ट मिलना भी इसमें शामिल है। इस दिन देवी की शक्ति, ईश्वर की जो फेमिनिन एनर्जी है वो आपके फेवर में दिखती है, तो इन सब चीज़ों का आपको फ़ायदा मिलेगा। आप भी सॉफ्ट पर्सन रहेंगे और आप किसी को बुरा लगने वाली बातें ना कहें। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय थोड़ा कमज़ोर होंगे, इसलिए उस पर दोबारा सोचने की ज़रूरत पड़ेगी, ध्यान रखिए। वैसे ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट बनाए है, कोई दिक्कत नहीं दिखा रहा। तो कन्या राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 मार्च तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो तुला राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। तुला राशि आपके लिए 13 मार्च का जो दिन है ये थोड़ा संघर्षात्मक दिन है। सिचुएशन आपको उलझाने वाली मिल सकती है। आप सिचुएशन से सामना करके, ओवरकम करके जीत सकते हैं। लोग आपको अपोज कर सकते हैं और लोगों के अपोजमेंट की वजह से आप थोड़ा सा परेशानी का एक तरह से सामना कर सकते हैं। तो इस दिन आपको ध्यान ये रखना है कि आप अपने काम से काम रखें, अपने काम पर बने रहें। जो ऑब्स्टेकल आते हैं, बाधाएं आती हैं, वो अपने आप दूर होंगी। इस दिन इस बात का ध्यान रखना है कि अपने मामलों में दूसरों को इंटरफियर नहीं करने देना है, चाहे उनकी थोड़ी सी मुखालफत करनी हो जाए उसको करिएगा। मुखालफत मतलब अपोज करना।
ये दिन रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज में 75% का सपोर्ट बनाए हुए हैं। फोर्टीन्थ मार्च, 14 मार्च का जो दिन है, ये आपको भविष्य में होने वाली घटनाओं के बारे में एक ओवरव्यू दे सकता है। आपके दिमाग में परसेप्शन चल सकता है कि आज मैं जो कर रही या कर रहा हूं इसका ओवरकम फ्यूचर में ये होगा। आपका आकलन, आपका आइडिया काफ़ी हद तक सही है, इस वजह से प्रेजेंट को मैनेज कर लीजिए। यही इस दिन का पूरा सार है और यही आपको करना है। आप अगर अपनी इमेजिनरी पावर को यूज़ करना चाहते हैं किसी योजना इत्यादि को बनाने के लिए, तो 14 मार्च सबसे अच्छा है, ध्यान रखिए। 14 मार्च को ख्याली पुलाव मत पकाइए, ज़रूरत से ज़्यादा होपफुल होने की ज़रूरत नहीं है। ये दिन रिलेशन और एजुकेशन में अच्छा सपोर्ट करता है, सोशल इमेज में कहता है थोड़ा सावधान रहिए। 15 मार्च का जो दिन है, ये आपको आपके परिवार के प्रति कर्तव्यों का निर्वहन करने में पूरा सपोर्ट कर देगा, जिसकी वजह से फैमिली में आपकी इमेज इंप्रूव होगी। महिलाओं के मामले में ये दिन उनको पूरी तरह से और हर तरीके से सपोर्ट कर रहा है, तो आप जिस भी काम को हाथ में लेना चाहती हैं लीजिए, आगे बढ़िए, ये दिन आपके पूरे फेवर में है। अब महिला पुरुष सभी के लिए बता रहा हूँ, इस दिन आपको एक तरह से सोशल इमेज में इम्प्रूवमेंट मिल जाएगी, आप खुश रहेंगे, आपके आसपास का वातावरण आपको सुखद मालूम देगा और आप अपने व्यापारिक मामलों और आर्थिक मामलों से जुड़े फैसलों को सही कर पाएंगे। अगर आप किसी कार्य योजना पर विचार करना चाहते हैं तो उसके लिए 15 तारीख बहुत बढ़िया रहेगा, इस चीज़ को समझें। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों पर सपोर्ट बनाए हुए हैं। 16 मार्च का जो दिन है तुला राशि, ये आपके लिए ऐसा है जो कुछ बाधाओं को दिखाता है। बाधाओं के बावजूद अपने रास्ते पर बने रहिए। सिचुएशन मिरेकली आपके फेवर में आकर बाधाओं को हटाती जाएगी और आपको आगे बढ़ने में मदद करेगी। लेकिन अगर आप ही रुक गए तो फिर मामला ख़त्म हो जाएगा, इस बात को समझें। प्रॉब्लम्स के बावजूद आगे बढ़िए और सफलता मिल जाएगी। प्रॉब्लम अपनी जगह, सफलता की राह अपनी जगह, ये दोनों को मिक्सअप मत करिएगा। बस यही इस दिन का सार है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर 60 से 70% का सपोर्ट बनाए हैं। 17 मार्च का जो दिन है ये आपके लिए ऐसा है जब आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए साम दाम दंड भेद सबका इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे आपको फ़ायदा होगा। दूसरों को लाभ हो रहा है या हानि हो रही, इसकी परवाह किए बिना अपने लक्ष्य पर बढ़े रहें, सेल्फिशनेस के साथ आगे बढ़ें, सफलता आपको मिल जाएगी। इस दिन आप नए टारगेट्स बना सकते हैं। इस दिन आप लोगों को मैनिपुलेट करके अपने फेवर में ला सकते हैं या उनका इस्तेमाल करके अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में मदद ले सकते हैं। तो ये दिन इस तरह का है। इतनी सारी हाई एंड एनर्जी की वजह से रिलेशन के मामले में ये दिन कमज़ोर पड़ रहा है, तो लगभग 40-50% का सपोर्ट मिलता है रिलेशन में। बाकी एजुकेशन और सोशल इमेज में ये दिन पूरा सपोर्ट बनाए है।
18 मार्च का जो दिन है ये आपके लिए तुला राशि ऐसा है जब आप अपनी ऊर्जा से, अपने अंदर की आत्मविश्वास से भविष्य को बेहतर तरीके से बनाने और ढालने के प्रति अपने अंदर में संकल्पित हो सकते हैं। कुछ पुरानी बाधाएं, कुछ पुराने ऑब्स्टेकल्स दूर करने के लिए इस दिन मोटिवेशन भी मिल जाएगा और आप कर भी ले जाएंगे। ये दिन ऐसा है जो आपको एक हाई एंड एनर्जी देता है। इस एनर्जी का इस्तेमाल अगर आप पॉजिटिवली करेंगे तो सक्सेस मिलेगी। एक नई शुरुआत करने के लिए दिन बढ़िया है, रुके हुए काम को आगे बढ़ाने के लिए दिन बढ़िया है और अपनी प्रतिष्ठा को और ज़्यादा प्रतिष्ठित करने के लिए दिन बढ़िया है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में 18 तारीख सपोर्ट करता है। अब बात करते हैं 19 तारीख की। 19 मार्च का जो दिन है ये आपके लिए ऐसा रहेगा जो आपको सफलता की राह पर लगातार बनाए रखने में सपोर्ट करेगा। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय सही साबित होंगे। नए काम को शुरू कर सकते हैं, पुराने काम को और तेज कर सकते हैं। लक्ष्य प्राप्ति की दिशा में किए गए कदमों से, किए गए कार्यों से आपको फायदा होगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट बनाए हुए हैं। तो तुला राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 मार्च तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने अनुभव, अपने एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात करूंगा, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो वृश्चिक राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। वृश्चिक राशि आपके लिए 13 मार्च का जो दिन है ये इस तरह का रहेगा जब आपको एक हाई एंड एनर्जी सोर्स मिल जाएगा। मतलब आपके अंदर की ऊर्जा बहुत अच्छी और तीव्र रहेगी और आप इस ऊर्जा का कई तरीकों से इस्तेमाल कर पाएंगे। जैसे कुछ पुरानी समस्याओं का सामना करने के लिए, पुरानी बाधाओं को हटाने के लिए, नए काम को शुरू करने के लिए, अपने काम को सुचारू तरीके से लगातार आगे बढ़ाए रखने के लिए आपके अंदर आप एक कॉन्फिडेंस लेवल भी फील करेंगे जो आपको हर काम में सफलता प्राप्त करने के लिए प्रेरित करेगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर सपोर्ट बनाए हुए हैं। फोर्टीन्थ मार्च का जो दिन है ये कुछ एक मामलों में आपके कार्यों में डिले सिचुएशन ला सकता है या पॉज मोमेंट ला सकता है। मतलब डिले जो नए काम है उसमें हो सकता है, जो चल रहे हैं उसमें पॉज हो सकता है, रुकावट आ सकती है। ये टेम्परेरी है, थोड़े समय में ये ख़त्म हो जाएगी, काम आपका शुरू हो जाएगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज इन तीनों पर सपोर्ट नहीं करता, लेकिन इसके बावजूद ये दिन जो है स्पिरिचुअलिटी में बहुत सपोर्ट करता है। तो आप धार्मिक चीज़ों में इन्वॉल्व हों, इन्वॉल्वेशन लें, धार्मिक अध्ययन करें, पुस्तकों का अध्ययन करें, भक्ति करें, ध्यान इत्यादि करें, ये सब आपको बहुत अच्छा लगेगा और आपके अंदर की आत्मिक ऊर्जा को बढ़ाने में मदद करेगा। इस दिन किसी नए काम को ना करें, बड़े फैसले ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
पंद्रह मार्च का जो दिन है ये किसी समारोह में आपके शामिल होने के बारे में दर्शाता है। साथ ही साथ कहीं एक निमंत्रण प्राप्त हो जाए इसका भी संयोग बनता है। पारिवारिक माहौल बहुत अच्छा रहेगा। <clears throat> व्यापारिक माहौल आपके फेवर में रहेगा। आप अपने रिलेशंस को लेकर के काफ़ी उत्सुकता और सुकून दोनों महसूस करेंगे एक साथ, इसकी संभावना दिखती है। ये दिन आपको आगे बढ़ने में प्रेरणा भी देगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में ये दिन सपोर्ट बनाए हुए है। अब बात करते हैं सोलह तारीख की। सिक्सटीन्थ मार्च का जो दिन है ये कुछ एक मामलों में आपको समस्या का सामना कराएगा। आप किसी आर्गुमेंट के शिकार हो सकते हैं, मतलब आर्गुमेंट में फंस सकते हैं, या किसी प्रकार के झगड़े इत्यादि में भी आपका इन्वॉल्वेशन हो सकता है। आपको इन दोनों में कंटिन्यू नहीं करना, वहाँ से जल्दी सिचुएशन को क्लोज़र में डालना है, भले आपको एक तरीके से सरेंडर करना पड़े। मींस आर्गुमेंट हो रहा है, ठीक है, सामने वाले को जीत लेने दीजिए, आप हट जाइए। कहीं कोई झगड़े की स्थिति आती, सामने वाले को कहिए हाँ भैया आपकी बात से हम सहमत हैं, और मामले को जल्दी निपटा करके हटें, क्योंकि ज़्यादा इन्वॉल्वेशन आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं होगी। अच्छा, दूसरी चीज़ अब ये हो गया। अब इसके अलावा आप किसी काम को हाथ में लेकर कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, उस कार्य में बाधा आ गई, उस कार्य में ऑब्स्टेकल्स आ गए, अब आपको जोर लगाकर उस काम को कंप्लीट करना है। यहाँ हार नहीं माननी, यहाँ पीछे नहीं हटना, आप सक्सीड हो जाएंगे, विन कर जाएंगे। इस दिन अपने मन की बातें दूसरों को ना बताएं, आपकी फीलिंग्स भी किसी को शेयर ना करें तो अच्छा रहेगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों में फिफ्टी परसेंट सपोर्ट बनाए हैं। अब बात करते हैं सत्रह तारीख की। सेवनटीन्थ मार्च का जो दिन है ये पहली चीज़ तो रोगों से उबरने में मदद करेगा। परिवार में किसी बुजुर्ग सदस्य के स्वास्थ्य में कोई समस्या थी तो उनका विशेष ध्यान रखना है। इस दिन आपके पुराने रिलेशंस जो लगभग मृत प्राय हो गए हैं उनको पुनर्जीवित कर सकते हैं। प्रेजेंट रिलेशन जो चरमरा रहा है उसे ठीक करने में भी ये दिन मदद करेगा। ये दिन आपको कुछ समस्याओं का सामना कराएगा। आपको अपनी सबसे बड़ी प्रॉब्लम को पहले हैंडल करना है, पहले सामना करना है बड़ी प्रॉब्लम का। छोटी प्रॉब्लम्स बाद में ऑटो मैनेज हो जाएंगी। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में तीस से पचास परसेंट के बीच का सपोर्ट बनाए हैं, थोड़ा वोलाटाइल है। अब बात करते हैं अठारह तारीख की। एटीन्थ मार्च का दिन आपको कहता है कि धोखा मिल सकता है। धोखा वो भी इसलिए मिलेगा क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा आप ही दिखाएंगे। आप जानते हुए भी कि इस पर्सन पर बिलीव नहीं करना चाहिए, अगर बिलीव करेंगे तो नुकसान आपका होगा। इन चीज़ों के अलावा जिन मामलों में आप फंस जाएं या एक सिचुएशन ऐसी आए जहां सब चीज़ें आपको आपके विरुद्ध दिखें, तो मानकर चलिए कि इस सिचुएशन से निकलने का रास्ता आपके पास है। थोड़ा आत्म अवलोकन करें और इसका रास्ता आपको स्वयं में मिल जाएगा। किसी नए काम को ना शुरू करें, लीगल मामलों से दूर रहें, पैसों के बड़े लेन देन को ना करें। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर यह दिन सपोर्ट नहीं करता।
अब बात करते हैं 19 तारीख की। वृश्चिक राशि आपके लिए 19 मार्च का जो दिन है ये अच्छा रहेगा, प्रोबेबली पीछे के तीन दिनों से बेहतर रहेगा। इम्प्रूवमेंट आती जाएगी, मन में काफ़ी सकारात्मक भाव आएंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों में ये दिन सपोर्ट करता है। व्यापारिक आर्थिक मामलों में सही निर्णय ले पाएंगे। सिचुएशन आपके पक्ष में रहेगी। सोशल इमेज में आपके इम्प्रूवमेंट आएगी। आप अपने मन में चलने वाली हलचल को काफ़ी हद तक शांत और अपने नियंत्रण में पाएंगे। तो वृश्चिक राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 मार्च तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात करूंगा, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो धनुराशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। धनुराशि आपके लिए 13 मार्च का जो दिन है ये एक तरीके से आपके फेवर में तो रहेगा, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपकी सोशल इमेज डैमेज ना होने पावे। बाकी आप अपने टारगेट्स को अचीव करने के लिए जो प्रयास करेंगे उसमें सफलता मिलेगी। ये दिन नए काम को शुरू करने के लिए अच्छा है। एक तरीके से अपनी इमेज को बनाने के लिए भी बहुत बढ़िया है, लेकिन आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। व्यापारिक मामलों में, जॉब के मामले में ये दिन अच्छा और सपोर्ट बनाए हुए हैं। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में ये दिन बढ़िया है। फोर्टीन्थ मार्च का जो दिन है ये आपके लिए ऐसा है जो एक परिवर्तन तो दिखाता है, लेकिन फॉर्चुनेट परिवर्तन दिखाता है। कुछ चीज़ों का क्लोज़र, कुछ चीज़ों का आना, लेकिन ये सब जो है ईश्वर प्रदत्त है। आपको कुछ नहीं करना, आपको बस शांत रहना है, अपने डेली रूटीन को फॉलो करना है। चीज़ें आपके पक्ष में मुड़ेंगी, आएंगी और आपके पक्ष में सेटल हो जाएंगी। इस दिन आप बस अपने आप को अपने हिसाब से सही पथ पर बनाए रखें, किसी का बुरा ना करें, बुरा ना चाहें, इस चीज़ का ध्यान रखें। इस दिन आप अपने खुद के व्यक्तित्व में एक परिवर्तन भी फील कर सकते हैं, तो जो भी फीलिंग्स आती है उसे पॉजिटिव मानें, एक्सेप्ट करें और होने दें। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट कर रहा है। पंद्रह मार्च का जो दिन है ये काफ़ी हद तक फेवर का दिन है। ये दिन आपको एक सुकून का एहसास दिला सकता है। आप अपनी उपलब्धियों पर गर्व कर सकते हैं, अपनी क्षमताओं पर गर्व महसूस करेंगे। लोगों की राय आपके बारे में बड़ी पॉजिटिव रहेगी। आपके दोस्तों की संख्या इस दिन बढ़ सकती है। आपके द्वारा लिए गए निर्णय काफ़ी अच्छे होंगे, लेकिन ज़रूरी नहीं कि आप अपने निर्णयों पर काम करें, तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं। ये दिन थोड़ा सुकून भरा होगा, इस दिन को एंजॉय करें। बाकी की प्रॉब्लम्स इस दिन के सराउंड यानी कि आसपास रहेंगी, लेकिन वो आपको ज़्यादा परेशान नहीं करेंगी। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर सपोर्ट बनाए हुए हैं। <clears throat> 16 मार्च का जो दिन है यह आपके लिए ऐसा रहेगा जो द्विपक्षीय मामलों में सिचुएशन को आपके फेवर में लाता है। व्यापारिक संबंध हो, प्रेम संबंध हो, रिलेशनशिप हो, फ्रेंडली रिलेशन हो, कुछ भी हो, सभी में द्विपक्षीय मामले आपके फेवर में रहेंगे। इस दिन आप इमोशंस में आकर किसी को कोई प्रॉमिस ना करें और इमोशनल डिसीजन तो लेना ही नहीं है। इस दिन आप कुछ एक मामलों को ईश्वर के ऊपर छोड़ दें और फ्लो के साथ आगे चलें, इसी से आपका फ़ायदा और भला होगा। अदरवाइज़ आप चाहेंगे और कोशिश करेंगे तो अच्छे डिसीज़न भी ले पाएंगे और सिचुएशंस में बेहतर परिणाम आए इसके लिए सही कदम उठाने में सक्षम रहेंगे। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट बनाए हुए हैं। सेवनटीन्थ मार्च का जो दिन है ये आपके लिए ऐसा रहेगा जो कुछ एक मामलों में पैसों की दिक्कत ले आए या पैसे होते हुए, धन होते हुए भी उसका इस्तेमाल ना कर पाए या उसके इस्तेमाल का कोई बेनिफिट ना मिले, ऐसी सिचुएशन लाएगा। तो ये एक पैनिक सिचुएशन है। इस पैनिक सिचुएशन में, पैनिक का मतलब होता है घबराहट वाली, तो इस पैनिक घबराहट वाली सिचुएशन में आपको डर कर कोई डिसीजन नहीं लेना। एक दिन के लिए टालिए चीज़ों को, कल फैसला करेंगे, छोड़ दीजिए चीज़ों को। दूसरे दिन चीज़ें काफ़ी हद तक कंट्रोल में होंगी। इस दिन एक बात का और ध्यान रखना है कि आप 17 तारीख को कोई नए काम ना शुरू करें। 17 तारीख को किए गए, शुरू किए गए कार्यों में सफलता मिलना संदिग्ध दिखता है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में केवल 50% का सपोर्ट बनाए है। एटीन्थ मार्च की बात करते हैं। वापस 17 के बाद 18 तारीख अच्छा हो गया, चीज़ें बेहतर कंट्रोल में आ गई। अब इस दिन आप निर्णय ले सकते हैं। वैसे ज़्यादातर मामलों में ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चीज़ें जो 17 तारीख को थोड़ी डिस्टर्ब हुई थी वो ऑटो मैनेज हो जाएंगी। 18 तारीख को अगर कोई निर्णय लेना है तो सत्य का साथ दीजिएगा, मोरल्स के साथ रहिए, नैतिकता का पालन करिए, अनैतिक निर्णय नहीं लेना, याद रखिएगा। इस दिन आपको कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी दिख सकती है जिसे पूरा करने के लिए, हासिल करने के लिए आपको अपने दायरे से थोड़ा आगे जाना पड़े, तो ये करिए, ये आपके लिए बड़ा फ़ायदेमंद है और आपके मामले में सिचुएशन को आपके फेवर में रखने और आपका मोटिवेशन लेवल बढ़ाने में मददगार होगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज <clears throat> और नए काम को शुरू करने, इन सभी मामलों में सपोर्ट बनाए हुए हैं। 19 तारीख, 19 मार्च, ये दिन आपको एक तरीके से आपका कंट्रोल आपके हाथ में दे देगा। मैंने कहा आपका कंट्रोल आपके हाथ में देगा। आप अपने व्यक्तित्व और पर्सनालिटी में, अपने हैबिट्स में परिवर्तन ला सकते हैं, दूसरों को प्रभावित करके अपने काम निकाल सकते हैं। इस दिन आप सिचुएशन को अपने पक्ष में मोड़ने में बहुत हद तक संभव है कि सफल हो जाए, लेकिन इसके लिए जो पहली चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी वो है आत्मविश्वास। अपने ऊपर विश्वास करें तो सारी चीज़ें इस दिन मैनेज हो जाएंगी। ये दिन ऐसा है, द मजिशियन जो सिचुएशन को मैनेज करता है अकॉर्डिंगली, जैसा वो चाहता है वैसा, तो ये वैसा ही दिन है, वैसा हो जाएगा आपके लिए। ये दिन relation, education, job, property, business, शिक्षा, हर क्षेत्र में ये दिन सपोर्ट बनाए हुए है।
तो धनु राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 मार्च तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो मकर राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। मकर राशि आपके लिए 13 मार्च का जो दिन है अच्छा और बुरा दोनों के बीच में रहेगा। कुछ एक बाधाएं साथ में रहेंगी और मार्ग भी जो आपका अपना पथ है वो स्मूथ भी दिखेगा। तो मतलब अगर आप अपने रास्ते पर आगे बढ़ें तो बाधाएं साथ में चल सकती हैं या आपका रास्ता रोकने की नाकाम कोशिशें कर सकती हैं। जी हाँ, नाकाम कोशिशें। अगर आप अपने मार्ग पर आगे हैं, प्रशस्त हैं, तो बाधाएं हटती चली जाएंगी, रास्ता खुलता चला जाएगा। लेकिन आप पीछे से देखेंगे तो रास्ता बंद भी दिख सकता है, ध्यान रखिएगा। तो परसेप्शन में मत जाइए, क्रियान्वयन में जाइए। ये दिन आपको सपोर्ट करेगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन तीनों मामलों में 70% का सपोर्ट बनाए है। अब बात करते हैं फोर्टीन्थ मार्च की। ये दिन ऐसा होगा जो आपको भविष्य की योजनाएं बनाने में मदद करेगा। आर्थिक मामलों में प्रगति दिखाता है। आपके द्वारा लिए गए निर्णय सही साबित हों और उनके भविष्य में अच्छे परिणाम आएं, इसकी पॉसिबिलिटी दिखती है। किसी नए काम को शुरू कर सकते हैं। नए प्रोजेक्ट में आप अपने आप को इन्वॉल्व करके बेहतर रिस्पॉन्ड या बेहतर आउटकम प्राप्त कर सकते हैं। तो ये दिन पूरी तरह आपके सपोर्ट में है। घरेलू मामले हों चाहे व्यापारिक, ये दिन आपके लिए फेवर कर रहा है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, तीनों मामलों में ये दिन पूरा सपोर्ट बनाए हुए हैं। फिफ्टींथ मार्च का जो दिन आपके लिए होगा, ये कुछ एक मामलों को आपके पक्ष में रखेगा, लेकिन ज़्यादातर आपको मेहनत करा देगा। यानी आप अपनी मेहनत के दम पर आगे बढ़ें, ये दिन इस तरह का है। जिस लक्ष्य, जिस कार्य को कर रहे हैं उसे करिए। लोग आपको अप्रिशिएट भी कर सकते हैं, हेल्प की मद, मदद की पेशकश भी कर सकते हैं। अप्रिशिएशन को ले लीजिए, हेल्प की पेशकश है तो उसको भी ले लीजिए, ज़रूरत है तो मदद लीजिए दूसरों की। और कुछ एक मामले ऐसे होंगे जहां लोग आपको हूट करें तो उनको इग्नोर करना है बस, और कुछ नहीं करना। ये दिन आपको ट्रायंगुलर सिचुएशन में सफलता प्राप्त करने में मदद भी करेगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में बढ़िया सपोर्ट बनाए हैं। अब बात करते हैं 16 तारीख की। सिक्सटीन्थ मार्च का जो दिन है आपके लिए मकर राशि ऐसा है जो आपको एक सोच विचार वाली मुद्रा में ले जाएगा, जहां आप विचार करें, सोचें कि आगे क्या करना और क्या नहीं करना। यहाँ जो सोचने की मुद्रा है वो आपके लिए है, ना कि दूसरे आपके लिए सोचें। दैट मीन्स कि दूसरों के सजेशन पर डिसीजन नहीं लेना, याद रखिएगा। इस दिन आपके द्वारा किए गए इन्वेस्टमेंट, अब इन्वेस्टमेंट पैसों का नहीं होता, इन्वेस्टमेंट कई होते हैं, पैसों का होता है इन्वेस्टमेंट, इमोशंस का भी होता है, कभी-कभी दूसरों की मदद करना भी एक इन्वेस्टमेंट ही है। तो जो भी इन्वेस्टमेंट आप करते हैं उसका आउटकम फ्यूचर में आपके फेवर में बढ़िया मिल जाएगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में बढ़िया सपोर्ट बनाए हैं।
सेवनटीन्थ मार्च का दिन आपके लिए ऐसा होगा जो आपको आपके लक्ष्य को प्राप्त करने की दिशा में सपोर्ट करेगा। आप आगे बढ़ेंगे, लोग आपको एडमायर करेंगे, अप्रिशिएट करेंगे, कुछ मामलों में फॉलो कर सकते हैं। ये दिन आपके लक्ष्यों को प्राप्त करने में बढ़िया है, नए लक्ष्य बनाने में भी बढ़िया सपोर्ट बनाया है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में ये दिन सपोर्ट कर रहा है। 18 तारीख की बात करते हैं, ये दिन आपको आपकी सोशल इमेज इंप्रूव करने में और होने में मदद करेगा। ऑटोमेटिक भी इंप्रूव होगी और आप खुद भी कर ले जाएंगे। व्यापारिक और आर्थिक मामलों में आपके निर्णय सही होंगे। कुछ हद तक घरेलू मामलों में भी आप बढ़िया डिसीजंस ले पाएंगे, लेकिन आपको अपने डिसीजंस पर काम करने के लिए थोड़ा सा विल पावर की ज़रूरत पड़ेगी, तो उसे करिए, कोशिश करिए कि विल पावर आपकी बनी रहे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में दिन सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं 19 तारीख की। तो नाइनटीन्थ मार्च का जो दिन है, कहता है आगे बढ़िए। एक यात्रा के एक यात्रा के बारे में ये इंडिकेशन देता है। यात्रा धार्मिक भी हो सकती है और कुछ एक मामलों में पर्सनलाइज भी हो सकती है। इस दिन आपके ऊपर ईश्वर की कृपा बनी है और आपका विश्वास जो ईश्वर पर है उसे बनाए रखिए, सफलता आपको मिल जाएगी। छोटे मोटे चैलेंजेस, छोटे मोटे रिस्क लीजिए और इस दिन आगे बढ़िए। ये दिन आपको पूरा सपोर्ट दे रहा है। ये दिन रिलेशन और एजुकेशन में सपोर्ट देता है, लेकिन सोशल इमेज में कहता है सावधान रहिए। तो मकर राशि, ये था आपका राशिफल 13 से 19 मार्च तक का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो कुंभ राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। आपके लिए कुंभ राशि 13 मार्च का जो दिन है काफ़ी अच्छा रहेगा। ये दिन आपको धार्मिक रुझान की ओर धकेलेगा, लेकिन अहंकार से आपको दूर रहना है। अगर अहंकार को मैनेज कर लिया तो ये पूरा दिन आपके सपोर्ट में हर एक मामले में आपको फेवर करेगा, यहाँ तक कि लोगों को मैनिपुलेट करने के मामले में भी फेवर करेगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी मामलों में सपोर्ट कर रहा है। <laughs> फोर्टीन्थ मार्च, चौदह मार्च का जो दिन आपके लिए है ये काफ़ी भाग्यकारी परिवर्तनों को लेकर आएगा। सिचुएशन अकॉर्डिंगली मैनेज होती जाएंगी और आपके पक्ष में आएंगी, तो उसका इस्तेमाल करना है, ग्रैब करना है अपॉर्चुनिटीज़ को। अदरवाइज एक योजना बनाकर काम करिए, ये दिन आपको सफलता दे देगा जिन भी मामलों में योजना बनाएंगे। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सभी मामलों में ये दिन बहुत सपोर्ट करता है, पूरा पूरा फुल फुल। अब पंद्रह तारीख की बात करते हैं। फिफ्टींथ मार्च का जो दिन है ये द्विपक्षीय मामलों में सपोर्ट सिस्टम बनाए हुए हैं। साथ ही साथ ईश्वर की कृपा भी आप पर बनी है, इसको दिखाता है, लेकिन तीसरे लोगों के इंटरफेरेंस को भी दिखाता है जो एक मामलों में आपको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं और नकारात्मक इन्फ्लुएंस की वजह से सिचुएशन आपके फेवर में ना आए, इसकी पॉसिबिलिटी भी दिखाता है। तो तीसरे लोगों की बातों को बिल्कुल इग्नोर करना है, इस बात का ध्यान रखिए और अपने विवेक से निर्णय लेना है। अगर आपने अपने लिए कुछ नियम बना लिए हैं तो अपने नियमों का पालन करिए, समस्या का समाधान हो जाएगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट कर रहा है।
अब लेते हैं 16 मार्च को। 16 मार्च का जो दिन आपके लिए है ये ऐसा होगा जो एक सेलिब्रेशन को दर्शाता है, जैसा कार्ड की इमेज में दिख रहा है। ट्रायंगुलर सिचुएशन आपके फेवर में होंगे। रिलेशन के मामले में ये दिन बहुत अच्छा है, लेकिन इस बात का ध्यान रखिए कि आप इमोशनल डिसीजन ना लें, इमोशनल होकर कोई प्रॉमिस ना करें, दूसरे लोगों के बारे में कोई जजमेंटल स्पीच या आर्गुमेंट या डिसीजन ना दें, इन सबसे दूर रहना है बस, और कुछ नहीं। ये पूरा दिन आपके सपोर्ट में है। नए काम को शुरू कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं दिख रही है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सभी में यह दिन सपोर्ट करता है। 17 मार्च का जो दिन होगा कुंभ राशि आपके लिए ऐसा होगा जब सिचुएशन को आप भी बैलेंस कर पाएंगे और ऑटो बैलेंसमेंट भी चलेगा। तो दोनों ही बैलेंस को आपको आगे चल करके बैलेंस में बनाए रखना है। इस दिन आप अपनी क्षमता से बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। आप एक ऐसे व्यक्तित्व के रूप में इस दिन निखर कर सामने आ सकते हैं जिसकी क्षमता को अभी तक लोग कम आंक रहे थे। इस दिन ईश्वर के कृपा आपके ऊपर बनी दिखती है, इस वजह से आप कई मामलों में और कई सारे कार्यों में सफलता अर्जित कर ले जाएंगे। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज इन तीनों मामलों में बढ़िया सपोर्ट बनाए हुए हैं। अब बात करते हैं 18 तारीख की। 18 मार्च का जो दिन है ये कहता है कि अगर किसी कार्य में पास्ट में बाधा आ गई थी, उस काम को फिर शुरू करना चाहते हैं तो इससे बेहतर दिन नहीं मिलेगा। दूसरे, किसी नए काम को शुरू करने के लिए भी ये दिन बहुत अच्छा है। तीसरे, ये दिन आपको आपके अपने आत्मविश्वास को और मजबूत करने के लिए भी बहुत अच्छा है। ये दिन relation, education, social image, business, job, property हर मामले में सपोर्ट बनाए हुए हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब लेते हैं 19 तारीख को। 19 मार्च का जो दिन है कुंभ राशि आपके लिए ऐसा है जब आप दिन को एक कच्ची मिट्टी की तरह पाएंगे। कच्ची मिट्टी से आप कुछ भी बनाएं वो बनता चला जाएगा, तो ये दिन आपके अकॉर्डिंग चलेगा। लेकिन इस बात का ध्यान रखिए कि अहंकार से दूर रहिए, बड़बोलेपन से दूर रहिए। हर चीज़ बोलनी नहीं है आपको, कुछ चीज़ों को हाइड रखना है, बस होने देना है हैपनिंग में। और इस बात का ध्यान रखिए कि इस दिन आप अपनी क्षमता का बेहतर प्रदर्शन करके बहुत बढ़िया आउटपुट निकाल सकते हैं जो कि बढ़िया रिजल्ट के रूप में आपके सामने आए। आप आत्मविश्वास से जितना लवरेज रहेंगे, दूसरों की परवाह नहीं करेंगे, अपने काम से काम रहेंगे, उतना सफलता आपको मिलेगी। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर सपोर्ट बनाए हैं। तो कुंभ राशि, यह था आपका राशिफल 13 से 19 मार्च तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो मीन राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। आपके लिए 13 मार्च का जो दिन है ये ऐसा रहेगा जो सिचुएशन को आपके पक्ष में मोड़ने में सफलता तो देगा, लेकिन दूसरे मामले या दूसरे लोगों के अपोज विरोध का सामना भी करेगा। आपको बस अपने काम से काम रहना है, दूसरों के विरोध को इग्नोर करना है। आप अपने काम से काम रहेंगे, विरोध को इग्नोर करेंगे तो आप सफलता की ओर आगे बढ़ेंगे। लोग चाहे जितना क्रिटिसाइज़ करें, चिल्लाएं, फर्क नहीं पड़ता। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में 70% का सपोर्ट बनाया है।
फोर्टीन्थ मार्च का जो दिन आपके लिए है ये ऐसा है जो टू वे सिचुएशंस को आपके फेवर में लाएगा, लेकिन मामले में अगर three way four way angle आता है तो उससे दूर हट जाइएगा। एक बार में दो से अधिक काम नहीं, इसको ध्यान रखिए। ये दिन आपको व्यापारिक आर्थिक मामलों में सफलता दिलाएगा, प्रॉब्लम से निकलने का रास्ता दिखाएगा और आप अपनी क्षमता के तदनुरूप प्रदर्शन करके लाभ उठा सकते हैं। ये दिन भी रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट बनाए हैं। पंद्रह मार्च का जो दिन है ये आपको एक एक कदम करके आगे बढ़ने को प्रेरित करता है। आपके जो पैशन है, आपका जो एक जोश खरोश है, उसे समझदारी और संभाल कर इस्तेमाल करने के लिए प्रेरित करता है। अगर ऐसा करेंगे तो सफलता मिलेगी। नए काम को शुरू कर सकते हैं, पुराने काम को तेज कर सकते हैं, लक्ष्यों को हासिल करने में दिन मदद करेगा और व्यापारिक मामलों में, एजुकेशन, जॉब और इमोशनल रिलेशनशिप के मामले में ये दिन सपोर्ट करता है। अब बात करते हैं सोलह तारीख की। सोलह मार्च का जो दिन है मीन राशि आपको कुछ दुविधाजनक स्थिति या असुविधाजनक स्थिति में ला सकता है। आपको लोगों को इग्नोर करना और अपने काम से काम रहना है, पहली चीज़। अगर आपके काम में कोई बाधा आती है तो हार नहीं मानना है, सफलता आपको मिल जाएगी। कुछ एक मामले आपके लिए ऐसे हो सकते हैं जहां लोगों का मजाक आपको बुरा लग जाए, तो वहां आपको बुरा लगा इस चीज़ को बताइए और लोगों के सामने थोड़ा सा नाराजगी दिखाइए। ये आपके व्यक्तित्व और भविष्य दोनों के लिए बढ़िया है। हालांकि ये दिन आपको नए काम को शुरू करने के लिए नहीं कहता, लेकिन पुराने कामों में जोर लगाकर आगे बढ़िए, सफलता मिलेगी। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट कर रहा है। सत्रह मार्च का जो दिन है ये आपके लिए ऐसा होगा जब ईश्वर की डायरेक्ट कृपा आपके ऊपर बनी होगी, लेकिन आपको अपने खुद के व्यक्तित्व में एक स्थिरता लानी है, खुद में कॉन्शियसनेस लेकर आनी है। जितना आप स्वयं में स्थित रहेंगे, स्थिर रहेंगे, उतना बेहतर तरीके से आप परिप्रेक्ष्य क्या है, दृश्य क्या है देख सकेंगे और अकॉर्डिंगली डिसीजन ले पाएंगे। ये दिन महिलाओं के लिए बहुत सपोर्टिव है और पुरुषों के लिए भी ये दिन काफ़ी हद तक सपोर्ट कर रहा है, नुकसानदेह नहीं है। जहां पर सही और गलत में से चुनाव करने का मामला सत्रह तारीख को आए, आपको सही को चुनना है, गलत को नहीं चुनना, याद रखिएगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट बनाए हैं। अठारह तारीख आपके लिए ऐसा दिन है जो ट्रायंगुलर सिचुएशन को आपके फेवर में ला सकता है और आपके फेवर से हटा भी सकता है। डिपेंड करता है आप कैसे ऑपरेट कर रहे हैं सिचुएशन को। जैसे लोग आपको मदद की पेशकश करेंगे, ज़रूरत है, रिक्वायरमेंट है तो मदद लीजिए, नहीं है तो मना करिए। लेकिन रिक्वायरमेंट होने के बावजूद आप मना करें तो फिर ये आपकी गलती है, इसमें कोई कुछ नहीं कर सकता। इस दिन को अपने अकॉर्डिंग ढाल भी सकते हैं और मुसीबत में भी फंस सकते हैं। तो ये दिन इस तरह से चक्कर घिन्नी कर देगा आपको। तो स्ट्रेट चलिए, जहां अपॉर्चुनिटी मिले गैप करिए, जहां नहीं मिले छोड़ दीजिए, परेशान मत होइए। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में तीस चालीस परसेंट का सपोर्ट बनाता है, लेकिन बहुत बढ़िया तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो पूरा सपोर्ट प्राप्त हो जाएगा।
अब बात करते हैं 19 तारीख की। 19 मार्च आपके लिए ऐसा दिन होगा जो टू वे सिचुएशंस को आपके फेवर में लाएगा। व्यक्तिगत संबंध, प्रेम संबंध, घरेलू संबंध और हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप में इंप्रूवमेंट दिखाता है। इस दिन आपको सलाह दी जाती है कि आप इमोशनल होकर ना कोई निर्णय लें, ना किसी प्रकार का प्रॉमिस करें। इस दिन आप जितना अपने आप में रहेंगे, सिचुएशन में सिर्फ एंजॉय करेंगे और कई सारे मामलों को लाइट में लेकर के इग्नोर करेंगे, उतना खुश रहेंगे। इस दिन आपको नए काम को शुरू करने में सफलता तो मिल सकती है, लेकिन उसे रन करने में थोड़ा ज़्यादा मेहनत का आ, मेहनत करना पड़ेगा, उसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो कुल मिलाकर ये दिन रिलेशन, सोशल इमेज और एजुकेशन, इन सभी मामलों में सपोर्ट कर रहा है। तो मीन राशि, जैसा कि आप जानते हैं, आप राशि चक्र की आखिरी राशि हैं और आपके साथ ही आज के राशिफल यहीं समाप्त होते हैं। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय।